हेलो एब्रीवन मेरा नाम है फेज़ान स्वागत है आपका कहना टीट्यू में जैसा कि पिछले लेक्चर में हम लोगों ने साइन कन्विंशन के बारे में पढ़ा था और रिलेशन बिट्विन यू वी एंड एफ के बारे में देखा था जैसा कि अपने वादे की मताबिक हम लोग आज कुश्चन की प्रैक्टिस करने वाले यानि कि प्रॉब्लम सॉल्फ करेंगे ठीक है तो चलिए देखते हैंगे उ उत्तल दरपण की फोकस दूरी वकृता त्रिजा के बारे में बात की गई और वास्तविक और आभास्य प्रतिविम तर वास्तविक Pृत्विक प्रनात्मक यानि की पॉजिटिव होता है और आबासे प्रतिविम क्या होता है नेगेटिव रड़ात्मक होता है ये सारी चीजे आप नोट कर लेंगे अपनी कॉपी में अच्छे डंक से और देखिए ये सारी चीजे जो है अबजेक्टिव में पूछी जाती है जैसे पूछ लेंगे कि वकृ पॉजिटिव होती है ठीक है और इसी तरह से फोकस दूरी के बारे में भी पूछते हैं अबजेक्टिव में तो हम लोग क्या करेंगे इसे अच्छे से नोट करेंगे अपनी कॉपी में और इसे अच्छे से याद भी करेंगे ठीक है तो की पॉइंट्स देख लिए और इसी को प्राब्लम करें ठीक है वो हम लोगों के लिए एक तरह से प्राब्लम की तरह है तो चलिए नुमेरिकल को हम लोग प्राब्लम करें ठीक है और प्राब्लम को सॉल्फ करने के लिए हम लोगों क्या चाहिए एनालिसिस करेंगे जो प्राब्लम होगी उस पर एनालिसि क्या शामिल होगा कि किस हत्यार से हमें लड़ना है यानि की फार्मूला फार्मूला यूज करेंगे कौन सा फार्मूला यूज करने वाले हैं और उसके बाद अटेक करेंगे ठीक है तो इससे हम लोग देखते हुए चलेंगे आगे बढ़ेंगे जिस तरह क्वेश्चन में बात करेंगे तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन अपना तो चलिए हम लोग क्वेश्चन को रीड करेंगे देखिए सोला सेंटीमीटर फोकस दूरी के ओतल दरपड के सामने एक वस्तु आठ सेंटीमीटर दूरी पर रखकी है प्रतिविम की स्थिति की गवर्ना कीजि प्रिंसपल एक्सिस के बारे में पाद चुक है अगर आपने प्रिंसपल एक्सिस वाला लेक्चर नहीं देखा तो प्लीज पिछले लेक्चर को जरूर देखें अगरे उसमें लोगों ने प्रिंसपल एक्सिस पर बात करी है ठीक है तो प्रिंसपल एक्सिस में यहां पर दरपर के öल प्लोता जिसे हम लोग दोर बेखते हैं है अब देखें इतने हम लोगों कर लिया है ओतल भ Küres दोरी कितनी है हम लोग ने उसके बात के रहरें दरपड के सामने एक shattered cm की दूरी यहाँ पर हो रही है तो यहां पर एक औपज्ड ले लिया है अब यहां से आपको पताएगा कि एक किरर में चलेगी यानी कि एक लाइट रे चलेगी और एक C से चलती है ना किसे कहां से C से जिसे हम लोग क्या कहते हैंगे वक्रता केंद्र तो आगे बढ़ेंगे इतना हम लोगों ने कर लिया आएगा अभी हम लोगों को पता नहीं है कि जो image बनेगी वो positive आने वाली है मतलब positive होगा तो वास्तविक परतिविंब होगा और negative होगा तो आभासी अभी हम लोगों को नहीं बता है इसलिए हम लोग पहले V निकाल लेते हैंगे जो भी आएगा उसी तरह हम लोग figure बना लेंगे ठीक है तो चलिए पहले analysis हम लोगों ने कर लिए जो जो दिया था वो सारी चीज़े पुट कर दिये ठीक है अब आगे देखेंगे हम लोग प्लानिंग का हिस्सा क्या है हम लोगों का formula formula है न तो formula क्या है सबसे पहले analysis में ये भी देखिए कि जो given होगा उन चीज़ों को लिखना है हम लोगों को तो given चीज़े क्या है अपने पास जैसे मान लिदियो क्या कह रहे है दिया है दिया है question में क्या दिया है देखिए f equal to 16 cm तो हम लोग क्या लिखेंगे f बराबर minus 16 cm अब minus क्यों लगा है हम लोगों ने minus इसलिए लगाया है क्योंकि ऑम तरफणly focus दूरि negative होती है ठीक है और देखिए और क्या दिया है गौ किक intense लिख ही दोरी है ना दरफणly वस्तू की दूरी की की के दोरे की कह तो यू कहते हैं तो यू किタना दिया है आज सेंटिमीटर औरकिया होगा नेके पॉस्तिव org होगा हमेजसा देखिये lightώς कि हदर से चलेंगी दरपड़के left-hand side से और हम लोगों ने क्या पढ़ा ये इससे पिछले लेक्छर ये हम लोगोंने पढ़ा है कि सारी दूरी हम फो दूर हुसी लेंगे और ये दूरी देखिए यहां से light race चलेगी इस तरह से है न आप तित किरल जिसे कह रहे हैं ते हम लोग इस तरह से चलेगी आप तित किरल की दिशा में कोई object रखी होगी तो हम लोग उसे positive consider करेंगे लेकिन आप तित किरल की opposite direction में रखी होगी तो उसे negative consider करेंगे तो देखिए यह aptit किरल इस और जा रही है हम लोग उसे दूर के ओर देखिए negative sign लेंगे ठीक है relationship sign आगे बढ़ायंगे देखिए यह सारी चीज़े लिख जिर्वे हम लोग उने अब हम लोग किसकी ज़रूरत है फॉर्मूला की अब प्लानिंग का हिस्सा क्या है कि सत्यार से हमें इसे मारना आएगा अटैक किसे करेंगे तो वह हम लोगों को फॉर्मूला लेना ठीक है फॉर्मूला क्या है अपना इससे सॉल्व करने के लिए फॉर्मूला क्या आएगा एफ दिया है यू दिया है तो और एकव डू और डू बन आपlaug घ्यें कोन इस में किया कर रही अगहाँ थीकर बनाया जो जो दिया था वह लिखा और्लानिंग के सत्यार को यूज करने वाले हैं तो हत्यार को हम लोग किसे हत्यार किसे कह रहे हैं हम लोग फार्मिला को तो यह फार्मूला लिखेंगे ठीक है इस फार्मूले का ही यूज करके तो कर सकते हैं सवाल कि और किसी तरह से हम लोग वी निकाल सकते हैं फिलाल तो हम लोग इसी तरह f f कितना दियाएगा 16 रखेंगे minus 16 equal to one upon v v कितना दिया देखिए v कहां दिया है v तो पूछा एगा ठीक है तो v ऐसे ही लिखेंगे plus one upon u u कितना है minus 8 ठीक है अब देखिए एक और line बढ़ा कर लिखने से च्छा हम लोग यहां पर आप लोग तो बढ़ा कर लिखेंगे क्योंकि आपको नीचे दिखाना होगा examiner को हम लोग सिर्फ समझ लेते हैं देखिए यह negative positive क्या हो जाएगा negative हो जाएगा plus minus minus कर देते हैं इसे ठीक है समझ रहे है आई होग आप देखिए अब इससे negative हो गया आप हम लोग क्या करेंगे simply पक्षांतर कर लेंगे पक्षांतर में क्या करते हैं number number exit कर लेते हैं और variables जा जिसे हम लोग निकाल रहे होते हो उसे exit कर लेते हैं ठीक है तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे one upon 16 है माइनस का और यह इड़ार आएगा है ना तो क्या हो जाएगा प्लस बन अपन एट इक्वल टू वहन अपन वी ठीक है वी इस साइड था तो हम लोग ने इस साइड लिखा है ताकि कन्फीज़न नौ ठीक है तो देखिए वन अपन वी इक्वल टू अब यह देखिए वन एट है और यह वन अपन 16 है तो हम लोग simply क्या करने वाले LCM लेंगे LCM लेंगे तो क्या आएगा 16 ही आएगा आपको अच्छे से LCM लेना आता है अगर नहीं आता तो प्लीस comment में जरूर बता है उस पर भी मैं एक lecture बना दूँगा तो देखिए 16 हम लोगों ने LCM ले लिया है 16 LCM ले लिया हम लोगोंने अब क्या करेंगे simply डिवाइड करेंगे 16 को 16 से तो क्या आएगा 1 और 1 का उपर multiply करेंगे तो 1 ठीक है फिर 8 को 16 से divide करेंगे 16 को 8 से divide करेंगे तो क्या आएगा 2 आएगा तो 2 को हम लोग उपर multiply करेंगे तो क्या आएगा? 2, ठीक है? एक्वल टो 1 अपान V, ठीक है? आगे बलते हैं देखिए, 1 अपान V हो गया आएगा, अब देखिए, ये क्या होगा? माइनस का होगा, देखिए, ये प्लस, हम लोगों ने क्या किया? 16 से डिवाइड किया, और ये साइन कौन सा है? माइनस का है, तो ये क्या आएगा? माइनस आएगा, अब आगे देखिए, हम लोग करता हैंगे, इधर, इसे यहाँ पर सॉल्फ कर लेता हैंगे, ये V है, वाई क्यों लग रहाएगा? ठीक है, V है ये, अब देखिए, टू मेंसे वन सब्स्राइक करेंगे क्या आएगा? वन आएगा, ठीक है, टू मेंसे वन सब्स्राइक करेंगे, यानि कि दो मेंसे एक गटाएंगे, तो वन आएगा, और बटे में 16 बराबर 1 अपान V, तो देखिए, V इक्वल टू क्या आ रहा है? V इक्वल टू 16, V इक्वल टू क्या आया है? 16 आ गया है, ठीक है? आई होप आप समझ गया होंगे, यहाँ पर हम लोगोंने क्या किया है? LCM ले लिया आएगा, जैसे हम लोग सॉल्व करते हैं, उसी तरह से किया आएगा, आपको आता है इच्छे से, देखिए, 1 अपान 16 आया, 1 अपान 16 को हम लोग ने simply क्या किया? Cross multiply कर लिया, Cross multiply करने के बाद, V इक्वल टू 16 मिला है, अब V अगर positive आ रहा है, तो image कैसी होगी? image यानि कि परतिविम कैसा होगा? image कहाँ बनने वाली है, हम लोगों ने बनाया है गए, ये इस तरह से, focus दूरी से जाएगा, ये focus दूरी ये मान लिजिए, आप तिद्किरण, जब परावर्तित होती है, तो किस और कहाँ से जाती है, focus दूरी से, देखिए, ये figure बनाएंगे हम लोग यहाँ पर, तो अब वो figure नहीं बनने वाला है, क्योंकि देखिए, यहाँ पर, यहाँ पर हम लोगों के लिए, image बनेगी, और इस figure को हम लोग consider नहीं कर सकते हैं, तो एक नया figure बनाना होगा हम लोगों को, इसे मिटार लेते हैं, आगे figure बनाते हैं, देखिए, और तल दरपड बनाएंगे, इस तरह से देखिए, और यह क्या है, principle axis है, ठीक है, और यह P है, इसे और थोड़ा बढाते हैं, यहाँ पर माइन लिए कोई object रखिए, यह भी दूरी क्या है, अनारे हम लोग, लेकिन वो figure काम में नहीं आने वाला था, देखिए, अब यह, क्योंकि V हम लोगों को पता चलिए, V क्या है, positive, आभासी परतिबिम बनने वाला है, और अभी आप देखेंगे, आभासी परतिबिम यानि कि positive किस तरह से बनता है गा, देखिए, यहां से किरार चलेगी, focus दूरी से निकलेगी, यहां से, F है यह, ठीक है, object बहुत करीब हो चुकी, यानि कि focus दूरी से, यह एक ऐसा अतल देर पड़ है, जिसकी focus दूरी क्या है, focus दूरी 8 cm से ज़ादा है, ठीक है, और देखिए, यहां पर, वक्रता केंद्रों का कहीं, तो वक्रता केंद्र से भी लाइट चलेगी, इस बार देखिए, इस तरह से लाइट चलने वाली है, ऐसे चलेगी, ठीक है, इस तरह से, और यह लाइट जो चल रही है, इस तरह से, ऐसे कहीं पर जा कर मिलेगी देखे इस तरह से ये देखे इस तरह से लाइट चल रही थी ये कहां से गई? वकृता केंदर से C से गई एक बार फिर से देखे ये अबजेक्ट रखी थी अबजेक्ट से लाइट गई टकरा कर वापस आई जानी की परावर्तित हुई और फोकस से गई ठीक है और जो भी किरण वकृता केंदर से चलेगी वो वापस अपने ही मार्ग में वापस लोट आती है और यहां पर कहीं देखिए जब यह हम लोग आगे बढ़ाएंगे इस तरह से तो लगेगो यहां पर कहीं लाइट एक दूसरे को काट रही है जहां पर काटती है लाइट एक दूसरे को या मिलती है जिस पॉइंट पर मिलती है उससे क्या कहते हैं लोग महीं पर प्रतिविम बन रहा हता है तो प्रतिविम कहां पर बनेगा प्रतिविम यहां कहीं पर बनेगा इसका नाम दे देते हैं A-B- ठीक है और ये अबजेक्ट का नाम देते हैं A और B ठीक है अबजेक्ट का नाम है A-B और देखिए प्रतिविम किस तरह से बन रहा है प्रतिविम इस तरह से बनने वाला हैगा आप्तित किरड इस तरह से गई और प्रावर्तित होकर लोटी वकृता के इंदर से चलने वाली किरड वापस उसी मार्ग में आई लाइट को हम लोग आगे बढ़ाएंगे तो पता चलेगा यहां कहीं पर काट रही है जहां पर लाइट मिलती है वहीं पर हम लोग क्या किर समझते हैं वहीं पर प्रतिविम बन रहा होता है ठीक है आई होप आप यह समझ गयोंगे और यह दूरी कितनी है दरपड से यह वाली दूरी 16 cm है ना 16 cm I hope आपको ये clear होगा हम लोग एक question और करेंगे चलिए देखते हैं यदी कोई बस तू उत्तल दरपड के सम्मुक 40 cm दोरी पर इस्थित है जिसका पृतिपिम 10 cm दोरी पर बनता है उत्तल दरपड की focus दोरी बताईए यानि कि क्या होगी पूचा है तो चलिए focus दोरी पूचा है उत्तल दरपड की हम लोग simply निकाल लेंगे ये बहुत ही आसान question है और ये exam में पूचा गया है तो सबसे पहले analysis का हिससा अपना क्या है problem solve करने में analysis करेंगे क्या क्या दिया है देखिए यदि कोई बस्तो उत्तल दरपड के सम्मुक उत्तल दरपड के सामने रखी ठीक है कितनी दूरी पर रखी है 40 cm दूरी पर है तो यू दिया है ना यू बराबर कितना दिया है 10 cm ठीक है अब हम लोग ने 10 positive के लिए आए क्योंकि उत्तल दरपड की focus दूरी positive होती है ना बिलकुल गलत object हमेशा opted किरण की विप्रेज दिशा में ही रखी होगी हम लोग कभी भी यू consider करेंगे वो negative ही होने वाला है तो हम लोग यू क्या लेंगे 40 cm negative sign के साथ ठीक है और देखिए इस बार वी दिया है वी कितना दिया 10 cm ठीक है और पूछा के हम लोगों से focus दूरी इस बार focus दूरी positive आनी वाली है क्यों क्योंकि उत्तल दरपड की focus दूरी पता हम लोगों को positive होती है तो चलिए आगे देखते है analysis कर लिए हम लोगों ने analysis में इस बार figure नहीं बना रहेंगे आप खुद से try करेंगे ठीक है वस्तू की दूरी क्या है 40 cm है और वी कितना दिया 10 cm focus दूरी हम लोगों को बताना है ठीक है formula लगाएंगे 1 upon f equal to 1 upon v plus 1 upon u ठीक है तो चलिए देखते हैंगे हम लोगों को f निकालना ठीक है तो simple हम लोग f निकाल लेंगे बहुत आसान है u की value रखेंगे u command दिया हम लोगों को तो u की जगह पर u command रखेंगे u कितना दिया है 44 negative sign के साथ और ये क्या है plus 1 upon v कितना दिया है v command 10 cm दिया है तो हम लोग v की जगह पर ही v command रखेंगे ठीक है v बराबर 10 ठीक है अब 1 upon f equal to simply lcm लेंगे हम लोग को क्या मिलेगा 40 lcm 40 आने वाला है अब 40 को 40 से divide करेंगे तो क्या आएगा 1 आएगा और 1 का उपर multiply कर देंगे तो minus 1 ठीक है plus अब 40 को 10 से divide करेंगे तो कितना आएगा 4 और 4 को उपर multiply कर देंगे numerator में तो क्या आएगा 4 ठीक है अब इन्हें क्या करेंगे subtract करेंगे यानि कि घटा लेंगे तो क्या आने वाला है 1 upon 1 upon f equal to 3 upon 40 ठीक है अब simple लिएम लोग इसे हल कर लेंगे cross multiply करने की जरूरत है या नहीं है देखिए बिल्कुल है cross multiply करेंगे क्या मिलेगे हम लोग को 3 f equal to 40 3 f equal to 40 मिल गया हम लोगो को इधर देखिए यह से हम लोग इधर solve कर रहेंगे simply से हम लोग divide कर लेंगे देखिए इस तरह से f equal to क्या हैगा 40 divided by 3 तो f को 3 से divide करेंगे तो क्या हैगा 13.333 सेंटी मीटर यह positive ही आने वाली थी क्योंको हम लोग को पता था कि उत्तल दरपड़ की focus दूरी positive होती है तो I hope यह आप आसानी से समझ में आगे होगा हम लोग ने सारी values जी और उसे put करके answer निकाल दिया है आगे हम लोग और भी question करेंगे आज के लिए इतना ही रखते हैंगे आने वाले lecture में हम लोग आवर्धन का formula पढ़ेंगे यानि कि उसका relation पढ़ेंगे और उसके बाद हम लोग और भी question करेंगे आवर्धन से related और इसके भी कई सारे question करने वाले कम से कम 10 question करेंगे उसके बाद हम लोग कुछ नया पढ़ेंगे ठीक है आई होप आपको ये अच्छे से clear हो गया होगा वीडियो अच्छा लगाओ प्लिस वीडियो को like करें चैनल को subscribe करें और अपने दोस्तों के साथ भी share करें thanks for watching can I teach you and thank you again please keep watching video